ओम नमः शिवाय। आज मैं बताऊंगा कैसे बिगड़ैल पति पर नकेल डाली जाती है। यदि आपके पति आपसे रूठ गए हैं और आपका कहना नहीं मानते तो इस मंत्र के प्रयोग से वो ज़िंदगी भर आपके गुलाम बन के रहेंगे। अगर चाहते हो अपने पति को अपनी उंगलियों पे नचाना, तभी इस मंत्र को यूज़ कीजिएगा। ये मंत्र ऐसा है जो कि पत्थरों को पिघला दे। कैसा भी पत्थर दिल इंसान क्यों ना हो, वो भी इसके सामने माथा टेकेगा। ये मंत्र ही कुछ ऐसा है जो कि असाध्य से असाध्य लगने वाले vashikaran को पल भर में कर देता है। जब सारी जगह से निराशा हाथ लग जाए, तब मेरा एक ये मंत्र ज़रूर आजमाइएगा। लगने को एक चुटकी राख लग जाए, वरना करोड़ों का उपाय नहीं लगता। तो इस मंत्र को अगर आप उपयोग में लाते हैं तो आपको निश्चित ही सफलता मिलेगी। मंत्र है ओम ऐं ह्रीं श्रीं कालिकाय मम पति मम वश्यम कुरु कुरु सर्वान कामान में साध्य साध्य स्वाहा। तो इससे आप माँ भगवती से कह रहे हैं कि आपके पति को आपके वश में करें और आपके सारे कार्य जितने भी हैं उन सबको सिद्ध कर दें। मतलब कि जो भी बिगड़े हुए आपके काम हैं सारे बन जाएं। तो माँ भगवती की कृपा आप पर ज़रूर होगी। इस मंत्र को रोज़ 108 बार जपना है आपको। सुबह शाम दो बार करोगे तो जल्दी रिजल्ट मिलेगा, लेकिन बिना किसी लालच के, बिना किसी द्वेष के इसको जपना है और इसमें भक्ति दिखानी होगी आपको। ये नहीं है कि किसी को दबाने के लिए आप ये मंत्र यूज़ करो। अपने पति को कुसंगति से दूर करने के लिए और सन्मार्ग पे लाने के लिए इस मंत्र का प्रयोग करें। ये मंत्र अचूक है, एक बार किसी पे लग गया तो किसी के हटाए नहीं हटेगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ इसको तभी लगाएं जब सब कुछ विफल हो जाए। ये ब्रह्मास्त्र है, एक बार किसी पे लगा दिया तो ज़िंदगी भर उसी पे लगा रहेगा और कोई इसको हटा नहीं पाएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए मुझे कॉल करें 999 284 1625। धन्यवाद।